हेलो बच्चों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel online शिक्षण पर। बच्चों, आप सभी के इतने सारे comment आ रहे थे कि रिजल्ट कब आएगा कब आएगा। फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ जो आपके सेमेस्टर के एग्ज़ाम हुए थे मई माह में, उनका रिजल्ट कब आएगा। तो बच्चों, अभी कॉपी चेकिंग की प्रक्रिया चली हुई है। जून के लास्ट तक आपकी कॉपी चेकिंग की प्रक्रिया चलती रहेगी और जुलाई के पहले हफ्ते या दूसरे हफ्ते में आपका रिजल्ट आने की पूरी पूरी संभावना है। इतने सारे comment आ रहे थे कि सर अगर एक सब्जेक्ट में बैक आती है तो क्या होगा, दो में आती है या तीन सब्जेक्ट में अगर बैक आ जाती है तो क्या होगा, अगर दो सब्जेक्ट या तीन में बैक आती है तो क्या दोबारा से फर्स्ट सेमेस्टर के एग्ज़ाम देने होंगे दो हज़ार इक्कीस बैच को, और Deled में कितने नंबर पर पास होते हैं, रिजल्ट का प्रतिशत कैसे निकालेंगे, रिजल्ट को देख करके आप कैसे पता लगाएंगे कि कितने परसेंट आपके मार्क्स बने हैं, तो ये सभी हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। अगर आपने इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए करते हैं वीडियो की शुरुआत एक एक करके। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, जिनके एक सब्जेक्ट या दो सब्जेक्ट में बैक आती है उनके रिजल्ट पर नीचे फेल लिखा आ जाएगा। रिजल्ट भी मैं आपको दिखा दूं कैसा आता है। इस तरीके का आपका रिजल्ट जो है वो आता है और यहाँ पर पास लिखा है, लेकिन अगर आपकी एक सब्जेक्ट या एक नंबर से भी बैक आ जाती है तो आपके रिजल्ट पर यहाँ फेल लिखा जाएगा। आपको बिल्कुल भी घबराना नहीं है। अगर आप एक सब्जेक्ट में या दो में फेल है तो आप सिर्फ उन्हीं के एग्ज़ाम देंगे। अगर आपकी तीन सब्जेक्ट में बैक आ जाती है तो आपका पूरा सेमेस्टर बैक कहलाता है, आपको दोबारा से पूरा सेमेस्टर देना होता है। रिजल्ट के बाद स्क्रूटनी का प्रोसेस भी होता है, उसमें बहुत कम चांस होते हैं बच्चों के मार्क्स बढ़ने के। सौ रुपये उसका फीस रखा जा गया है। सौ रुपये फीस देने के बाद आपके दोबारा से एक बार कॉपी के नंबर काउंट कर लिए जाते हैं, कहीं गलत तो नहीं है, और अगर गलत होते हैं तो दोबारा से जुड़ करके उसका रिजल्ट आता है, फिर भी पास होते जाते हैं कुछ बच्चे। तो बिल्कुल भी आपको घबराना नहीं है, दोबारा से आपके फर्स्ट सेमेस्टर के एग्ज़ाम नहीं होंगे अगर आप एक या दो विषय में बैक है इक्कीस बैच की। अगर तीन में है तो आपका फर्स्ट सेमेस्टर पूरा ही दोबारा से होगा। Deled में कितने परसेंट पर मार्क्स मतलब पास होते हैं, तो बच्चों मैं आपको बता दूं Deled में पचास परसेंट मार्क्स लाने अनिवार्य होते हैं। यहाँ पर आपको दिया भी गया है, जैसे आरंभिक स्तर पर भाषा एक सब्जेक्ट है फोर्थ सेमेस्टर में, इसमें पचास मार्क्स का पेपर होता है और पच्चीस मार्क्स पर आप पास होते हैं। पच्चीस से ज़्यादा आपके मार्क्स होने चाहिए तो आप इस सब्जेक्ट में पास है। इसी तरीके से सभी सब्जेक्ट पचास परसेंट पर पास होते हैं। अभी तक आपने देखा होगा बी ए एम ए इन सभी ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन में तैंतीस परसेंट पर पास होते हैं, टेंथ ट्वेल्थ में भी। लेकिन Deled में ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। यहाँ पर सिर्फ पचास परसेंट मार्क्स है तो पास है, उसके एक भी परसेंट नीचे है तो वो फेल माना जाता है।
अब बात करते हैं रिजल्ट का प्रतिशत कैसे निकालेंगे। आपका रिजल्ट आएगा जैसे अगले मंथ आएगा जुलाई में, तो आप अपने रिजल्ट का जो परसेंटेज है वो कैसे निकाल पाएंगे। चलिए मैं आपको पूरा प्रोसेस बता देता हूँ। जैसे आपके आठ सब्जेक्ट होते हैं तो आपका टोटल पूर्णांक होता है एक सेमेस्टर का आठ सौ आठ सौ मार्क्स का आपका पूरा एक सेमेस्टर होता है। ऐसे ही टोटल चार सेमेस्टर आपके होते हैं तो ये हो जाता है बत्तीस सौ। बत्तीस सौ मार्क्स में आपका पूरा सेमेस्टर क्लियर होता है। अब सिर्फ एक सेमेस्टर की परसेंटेज कैसे निकालेंगे, जैसे यहाँ पर आपके सब्जेक्ट के नाम दिए गए हैं, आठ आपके सब्जेक्ट है और यहाँ पर जो सबसे लास्ट टेन पॉइंट है इसमें आपके इंटर्नशिप के मार्क्स काउंट होते हैं और वाइवा के वाइवा के मार्क्स। जो ये निन्यानवे नंबर है ये आपके इंटर्नशिप के मार्क्स है और जो अट्ठानवे है ये कॉलेज की तरफ से वाइवा लिया जाता है प्रैक्टिकल, ये उसके मार्क्स है। ये जितने भी एक्सटर्नल में मार्क्स है ये आपके एग्ज़ाम के मार्क्स है, जो भी आपने पेपर दिए हैं ये उनके मार्क्स हैं। और जो यहाँ पर ये मार्क्स है इंटरनल, ये आपके कॉलेज वाले देते हैं प्रैक्टिकल के मार्क्स। परसेंटेज निकालने के लिए सबसे पहले आपको ऑब्टेन मार्क्स यानी इन सारों को जोड़ लेना है। यहाँ से यहाँ तक का आपको ये सारे मार्क्स काउंट करने हैं और एक्सटर्नल इंटरनल दोनों के ही काउंट कर लीजिए। उनको टोटल करने के बाद यहाँ पर लिखेंगे, उसके नीचे आप आठ सौ लिखेंगे, यानी आठ सौ का आपका सेमेस्टर होता है इंटू सौ परसेंटेज निकालने के लिए। तो आपके सामने आपका पूरा जो एक सेमेस्टर का रिजल्ट का परसेंट है वो निकल जाएगा। चलिए मैं इस रिजल्ट का आपको निकाल के दिखा देता हूँ। आप ही के सामने रिजल्ट जोड़ना जो है स्टार्ट करता हूँ। सबसे पहले तैंतीस मार्क्स, छत्तीस, पंद्रह, उन्नीस, तैंतीस, सत्रह, पंद्रह, सोलह और ये नीचे निन्यानवे मार्क्स है, ये आपके इंटर्नशिप के मार्क्स है। तो टोटल दो सौ तिरासी मार्क्स हो जाते हैं एक्सटर्नल के। अब इन्हीं में ही आप इंटरनल के भी मार्क्स जोड़ सकते हैं। अड़तालीस, अड़तालीस, चौबीस, चौबीस, उनचास, चौबीस, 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 अड़तालीस, अट्ठानवे। तो छः सौ चौरानवे मार्क्स हो गए टोटल। यहाँ पर लिख लेते हैं छः सौ चौरानवे बटे आठ सौ इंटू सौ, तो दो जीरो से दो जीरो कट गई। छः सौ चौरानवे को आपको आठ से भाग देना है तो हो जाते हैं छियासी पॉइंट सात पाँच परसेंट। इस तरीके से आप अपने सेमेस्टर की जो परसेंट है वो निकाल सकते हैं। मैं फिर से आपको बता दूं, पूरा आपका एक सेमेस्टर आठ सौ मार्क्स का होता है और आठ सौ आठ सौ अगर आप जोड़ेंगे चार बार तो बत्तीस सौ का आपका पूरा फाइनल रिजल्ट जो है वो बनता है। I hope आप सभी के ये डाउट क्लियर हो चुके होंगे। अगर आपका कोई अभी भी डाउट है तो आप comment बॉक्स में comment करिए, जल्दी ही आपको उसका रिप्लाई मिल जाएगा। Thank you.